हेलो फ्रेंड्स, आपने बहुत तरह की कचौड़ी खाई होगी। आज हम मटर की लेयर खस्ता कचौड़ी बनाएँगे। ये मटर की सादा खस्ता कचौड़ी से दिखने में भी ज़्यादा अच्छी लगती है और टेस्ट में भी बेहद टेस्टी होती है। ये देखिए, ये कितनी खूबसूरत दिख रही है। आजकल मटर सीज़न में भी है, आप इसे ज़रूर बनाएँ। तो आइए इसे कैसे बनाते हैं देख लेते हैं। सबसे पहले हम इसके लिए dough तैयार करेंगे। ये हमने एक cup maida लिया है। आधा चम्मच नमक डालेंगे और आधा चम्मच ajwain को हाथों से इस तरह मसल कर इसमें डालेंगे और सिक्स टेबल स्पून मेल्टेड देसी घी डालेंगे। यहाँ पर हम घी का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप चाहें तो तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, रिफाइंड oil. और सभी चीज़ों को अच्छे से मसल कर इस तरह से हम चेक करेंगे। अगर इस तरह से मुट्ठी बन रही है तो इसका मतलब मोयन एकदम ठीक है। अगर कम रहे तो इसमें एक टेबल स्पून घी और डालें और सेमी सॉफ्ट dough इस तरह का तैयार करेंगे। अब इसकी filling तैयार करेंगे। आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च ली है, आधा चम्मच धनिया पाउडर लिया है, एक कप हरी मटर लिया है। यहाँ पर हमने फ्रेश मटर ली है, आप फ्रोज़न मटर लेना चाहते हैं तो उसे भी ले सकते हैं। छः सात लहसुन की कलियाँ ली हैं, दो इंच अदरक ली है, आधे प्याज को बारीक कट किया है, तीन हरी मिर्च ली है, आधा नींबू लिया है। सबसे पहले हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को ग्राइंड कर लेंगे। इसे हमें बारीक नहीं पीसना है, कोर्सली पीसेंगे इस तरह से। देखिए, अब हम इसे निकाल लेते हैं। अब इसी में हम मटर को डालकर इसे भी इसी तरह से पीस लेंगे। इसका हम पेस्ट नहीं बनाएंगे, कोर्सली पीसेंगे। ये मटर को हमने पीस लिया है। ये देखिए इस तरह से आप चाहें तो खड़े मटर को गलाकर उसे भी फिल कर सकते हैं, लेकिन पिसी हुई रहेगी तो filling अच्छे से होगी, इसलिए हमने इसे पीसा है। पैन में दो टेबलस्पून तेल डाला है। यहाँ पर तेल का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करेंगे। तेल गरम हो जाए तो इसमें ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरे को हम आधा मिनट तक पकाएंगे। अब हम इसमें लहसुन, अदरक, मिर्च को जो क्रश किया था उसे डालेंगे। इसे भी हम 10-15 सेकंड पकाएंगे। अब हम इसमें प्याज डालेंगे।
को हम दो मिनट तक फ्राई करेंगे। इसमें अब हल्दी डालेंगे, धनिया और लाल मिर्च डालेंगे। इसे भी हम भूनेंगे। अब भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे मटर। इसे भून लेंगे थोड़ी देर मसालों के साथ। इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखिएगा। अब हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे क्योंकि मटर हमने कच्ची ली है, इसलिए इसे पकाना बहुत ज़रूरी है। अगर फ्रोज़न होती तो उसे कम पकाना होता है क्योंकि वो पहले से ही थोड़ा सा पकी हुई होती है। अब हम इसे लिड से कवर करके 10 मिनट तक एकदम लो फ्लेम पर पकाएँगे इसे। ये देखिए 10 मिनट हो गया है। अब हम इसे अच्छे से भूनेंगे। इसमें बिल्कुल मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, एकदम ड्राई हो जाना चाहिए। अब इसमें एक tbsp lemon juice डालेंगे, आधा चम्मच garam Masala डालेंगे। इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे। ये देखिए ये सब इस चीज़ें हमने मिक्स कर ली और ये एकदम ड्राई हो चुका है। अब हम इसमें धनिया पत्ती डालेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। filling तैयार हो चुकी है। अब हम इसे एक बॉल में निकाल लेंगे ताकि ये ठंडी हो जाए। ये हमने इसे निकाल लिया है। जब तक ये ठंडा हो रहा है, अब हम इसके लिए एक घोल तैयार करेंगे। ये हमने थ्री टीस्पून maida लिया है। आप इसकी जगह कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। इसमें सिक्स टीस्पून मेल्टेड घी डालेंगे। इसकी जगह तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन घी से ज़्यादा अच्छा क्रिस्पीनेस आता है। ये देखिए, इस तरह से रनिंग सा होना चाहिए। ये घोल तैयार हो गया है। ये देखिए, आटा भी सेट हो चुका है। अब हम इसे इस तरह से रोल करके आठ हिस्सों में डिवाइड करेंगे, क्योंकि इतने आटे में आठ कचौड़ियाँ तैयार होंगी। और एक पोर्शन लेंगे और इस तरह से हम पेड़ा तैयार करेंगे इसका। इसी तरह हम सभी पेड़े तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमने सभी को बना लिया है। और एक पेड़े को लेंगे, इसमें सूखा maida लगाएंगे, थोड़ा सा डस्ट भी करेंगे और इसे रोल करेंगे। एकदम पतली चपाती हमको रोल करनी है। ये देखिए इस तरह से। अब इसके ऊपर जो हमने घोल तैयार किया था, एक चम्मच डालकर चारों ओर फैलाएंगे।
देखिए, इस तरह से फैलाएँगे और फैलाने के बाद इसे हम फोल्ड करेंगे। एक हिस्सा ऊपर की तरफ़ करेंगे, इस पर भी हम लगाएँगे इसी तरह इस घोल को और इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। फिर इस साइड में भी हम इसको लगाएँगे और इसे इस तरह से करके हम सिक्स लेयर में इसे फोल्ड करेंगे। ये इस तरह से चौकोर बन गया है। इसी तरह सभी हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमने सभी को बना लिया है इस तरह से। अब एक पेड़ा इस तरह से लेंगे और इसे हम छोटा सा बेलेंगे। बहुत ज़्यादा पतला इसे नहीं बेलना है। करीब चार इंच का हमने इसे बेला है। इसके चारों ओर हल्का सा पानी लगाएँगे और बीच में एक चम्मच भरकर filling रखेंगे। रखकर और दोनों कोनों को इस तरह से पकड़कर हम एक साथ दबा देंगे और इस तरह से चारों तरफ़ के कोने को इस तरह पकड़ के हम इस तरह से सील करेंगे दबाते हुए। जिस तरह से हम मोमोज़ बनाते हैं, सेम उसी तरह से। इसमें पानी ज़रूर लगाएँ क्योंकि हम इसे डीप फ्राई भी करेंगे, वरना ये खुल जाएगा, इसमें घी बहुत पड़ा हुआ है। ये देखिए चौकोर मोमोज़ इस तरह से बन गया। अब इसके भी चारों कोनों को इस तरह से पकड़कर इसे घुमाते हुए हम सील करेंगे इस तरह से और फिर बीच में हम इसे इस तरह से दबा देंगे। और ये देखिए एक कचौड़ी हमारी तैयार हो गई है। इसी तरह से हम सभी तैयार कर लेंगे। देखिए इसी तरह से हमने सभी तैयार कर लिए हैं। आप इसे इस स्टेज पर पंद्रह दिनों के लिए फ्रीज़ भी कर सकती हैं। जब दिल चाहा फ्रीज़र से निकाला और डीप फ्राई किया, क्रिस्पी और करारी सी मटर की कचौड़ी तैयार हो जाएगी। आप इसे एंजॉय कर सकते हैं जब दिल चाहा। अब हम इसको फ्राई करके दिखाते हैं। ये हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पर तेल गरम किया है। अब हम तेल को चेक करते हैं। तेल हमें बहुत ज़्यादा हॉट नहीं करना है इसमें। ये देखिए धीरे धीरे ये ऊपर आ रहा है। इसका मतलब तेल हमारा सही गरम है। अब हम इसमें कचौड़ियों को डालते हैं और इसे हम लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे, बहुत हाई फ्लेम पर नहीं करेंगे, वरना ये ऊपर से तो गोल्डन ब्राउन हो जाएगी लेकिन अंदर से कच्ची रह जाएगी। इसे डालने के बाद पहले दो मिनट तक हम इसे टच नहीं करेंगे। ये देखिए ये धीरे धीरे ऊपर की तरफ़ आ रही है। दो मिनट हो गया है, अब हम इसे फ्लिप कर लेते हैं। ये देखिए हल्की हल्की गोल्डन हो गई है ये। ये देखिए चारों तरफ़ से ये सेक गई है। एक बैच को फ्राई करने में छः सात मिनट लगा। गैस के फ्लेम को लो रखना है। ये देखिए ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब हम इसे निकाल लेंगे टिश्यू पेपर पर।
एक दो सेकंड इस तरह से हम रोकेंगे ताकि एक्सेस तेल निकल जाए। बहुत ही क्रिस्पी सी तैयार हुई है। इसी तरह हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेंगे। ये दूसरा बैच भी तैयार हो गया है। ये देखिए हमने सभी को निकाल लिया है। बहुत ही क्रिस्पी और करारी सी लेयर वाली मटर की कचौड़ी तैयार है। इसे आप हरी चटनी के साथ, टमाटो सॉस के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़ेदार सी लगती है। देखिए कितनी खूबसूरत भी दिख रही है, खाने में भी बहुत टेस्टी है ये। एक कचौड़ी हम आपको खोल कर भी दिखाते हैं, कितनी खस्ता बनी है ये। एक एक लेयर देखिए दिखाई दे रही है। इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए।